जय हिंद दोस्तों, जैसा कि पिछला वीडियो में हम लोगों ने देख लिया था कि आखिर राइट हैंड रूल क्या होता है, लेफ्ट हैंड रूल क्या होता है, कंडक्टर किसको कहते हैं, वो सब हम लोगों ने जान लिया था कि आखिर कॉइल किसको कहते हैं। अब थोड़ा सा हम लोग क्या कहते हैं कि आगे बढ़ते हैं, क्योंकि देखिए basic आपको थोड़ा सा जानना जरूरी है और ये सब जो है वो क्या है, हमारा basic ही है। तो पहले मैं चाहता हूँ कि पहले थोड़ा सा basic कंफर्म हो जाए। और देखिए कोई भी चीज़ अगर स्टार्ट करता हूँ तो वीडियो का लास्ट तक आपको देखना बहुत जरूरी है, क्योंकि वीडियो का लास्ट होते होते आपको सारा जो कन्फ्यूजन जो दिमाग में आता है वो क्लियर होता है। हो सकता है कुछ चीज़ें शुरू में क्लियर ना हो पाए, तो इसलिए आपको क्या करना है कि लास्ट तक जरूरी देखना है। और ये सिलेबस जो है मैंने बनाया है वो यूनिवर्सिटी एग्जाम और क्या होता है कि कोई किसी भी तरह का आप एग्जाम का अगर प्रिपरेशन कर रहे हैं उसके लिए भी है। तो चलिए फिर हम लोग वीडियो को आगे शुरू करते हैं। आज हम लोग देखने जा रहे हैं कि slots किसको कहते हैं, Electrical degree क्या होता है, pole pitch क्या होता है, coil pitch क्या होता है, वो सब आज हम लोग इस वीडियो में समझने वाले हैं। तो चलिए फिर वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले देखते हैं कि आखिर slots किसको कहते हैं। तो देखिए मैं यहाँ पे डिफिनेशन भी लिख देता हूँ कि where coil sides are placed, where coil sides are placed. इसका कहने का मतलब कि where coil sides are placed. तो देखिए जैसा मैंने पिछले वीडियो में बनाया था कि हम लोग कॉइल किसको कहते हैं, इस तरह का क्या होता है कि हम लोग कॉइल को शो करते हैं। और क्या कह रहा है कि where coil sides are placed, मतलब कि slots किसको कहते हैं। तो देखिए मोटर में क्या होता है कि मोटर के अंदर क्या होता है, stator होता है, और stator में क्या होता है कि इस तरह से slots बना होता है, और slots के ऊपर क्या होता है कि Winding क्या हो रहता है, जिसको हम लोग क्या बोलते हैं, कॉइल बोलते हैं। कॉइल से ही Winding करते हैं slots के ऊपर, तो slots उसी को बोलते हैं जिसके ऊपर क्या होता है कि हम लोग Winding करते हैं। ठीक है, तो ये चीज़ तो आपको समझ में आ गया कि slots किसको कहते हैं। अब देखिए आगे हम लोग देखते हैं कि relation between electrical degree and mechanical degree. तो देखिए सबसे पहले हम लोग को समझना है कि आखिर Electrical degree किसको कहते हैं। Electrical degree, तो Electrical degree का एक फॉर्मूला होता है। फॉर्मूला यह होता है कि theta electrical is equal to P by two theta mechanical. ठीक है, ये चीज़ को मैं समझाता हूँ किस तरह से ये होता है। जैसे देखिए Electrical degree का फॉर्मूला होता है theta electrical is equal to P by two theta mechanical. जो ये पी हो गया, ये पी हो गया हमारा number of pole, number of मतलब कितना पोल का ये मोटर है। थीटा इलेक्ट्रिकल कहने का मतलब कि जो थीटा इलेक्ट्रिकल होता है ये ऑलवेज कितना होता है, 180 डिग्री इलेक्ट्रिकल होता है, 180 डिग्री इलेक्ट्रिकल। ये चीज़ आपको डायरेक्ट इंटरव्यू में या कहीं भी एग्जाम में पूछ दे सकता है कि जो हमारे इलेक्ट्रिकल में डिग्री होता है वो कितना होता है, तो हमको बताना है हमेशा 180 डिग्री इलेक्ट्रिकल। और वो मैकेनिकल में कितना के बराबर होता है, तो पी बाई टू होता है। पी बाई टू मतलब पी नंबर ऑफ पोल हो गया, नंबर ऑफ पोल पर डिपेंड करता है। ये किस तरह से डिपेंड करता है चलिए हम लोग आगे देखते हैं। अगर मान लीजिए कि कोई भी हमारा मोटर है, कोई भी मोटर है तो मोटर में क्या होता है कि पोल रहता है। तो पहले हम लोग लेते हैं दो पोल का मोटर लेते हैं। कितना पोल का, दो पोल का। मान लीजिए कि एक मोटर है जिसमें क्या है हमारा दो पोल है, तो दो पोल कहने का मतलब कि एक हमारा नॉर्थ होगा और दूसरा हमारा साउथ होगा। ठीक है, इस तरह से होगा।
ये हमारा पोल हो गया। अब देखिए इसके बीच में क्या है कि यहाँ पे हम लोग देखिए यहाँ पे वैल्यू बैठाएंगे। यहाँ पे P जो है वो कितना पोल का हम लोग लिए हैं, दो पोल का लिए हैं, ठीक है, और टू तो नीचे है ही, into theta mechanical. Mechanical कहने का मतलब कि इसके और इसके बीच में एंगुलर जो डिस्टेंस है वो कितना है, तो यहाँ से यहाँ कितना है एंगुलर डिस्टेंस कितना हो गया, एक सौ अस्सी डिग्री होता है हमारा, ठीक है। अब काट देंगे इसको, दो से दो काट एक सौ अस्सी काट देंगे तो कितना आएगा, नब्बे बार में ये कट जाएगा, तो नब्बे दूनी कितना हुआ हमारा, एक सौ अस्सी हो गया, एक सौ अस्सी डिग्री आ गया ना हमारा। तो वही चीज़ इसमें कह रहा है कि अगर थीटा इलेक्ट्रिकल है वो हमेशा कितना होगा, एक सौ अस्सी डिग्री इलेक्ट्रिकल होगा, और जो मैकेनिकल में जो डिग्री डिपेंड करेगा वो किस पे करेगा, पी बाई टू पे करेगा। तो पी क्या होगा, नंबर ऑफ पोल, अगर दो पोल का अगर हम लोग मोटर लेते हैं तो कितना है हमारा, एक सौ अस्सी डिग्री आ गया। अब मान लेते हैं कि हम लोग दो पोल की जगह चार पोल का लेते हैं। अब मान लेते हैं पी बराबर फोर ले लेते हैं, मतलब कि हम लोग चार पोल का मोटर ले लेते हैं। तो चार पोल का मोटर कहने का मतलब कि इस तरह से यह हमारा नॉर्थ हो जाएगा, यह हमारा साउथ, यह हमारा नॉर्थ, यह हमारा साउथ, ठीक है। अब फिर इस फॉर्मूला पर हम लोग बैठा देते हैं, तो P by two theta mechanical है, ठीक है, इस फॉर्मूला बैठाते हैं। तो P कितना हमारा हो गया, चार पोल का, <clears throat> चार पोल का मोटर ली है, और नीचे कितना है, दो है। अब इसको इंटू कितना करें, थीटा मैकेनिकल। तो देखिए इन दोनों का जो बीच का जो, जो हम लोग पोल है, पोल के बीच का कितना एंगल है हमारा, कितना बन रहा है, नब्बे डिग्री बन रहा है। इन दोनों के बीच में नब्बे डिग्री बन रहा है, यहाँ पे भी नब्बे डिग्री, यहाँ पे भी, यहाँ पे भी। तो क्या लेना है यहाँ पे हमको, नब्बे डिग्री लेना है, ठीक है। अब इसको काट देंगे, तो इसको जब काट देंगे तो कितना हमारा हो जाएगा, ये हमारा पैंतालीस बार में क्या हो जाएगा, कट जाएगा, पैंतालीस दूने नब्बे, तो पैंतालीस दूने नब्बे, नब्बे दूने कितना हो जाएगा, एक सौ अस्सी, मतलब कि फिर हमारा कितना आ गया, एक सौ अस्सी डिग्री आ गया। इस तरह से काटिए तो किस तरह कितना आ गया, पैंतालीस दूने नब्बे और नब्बे दूने कितना था, एक सौ अस्सी, तो फिर हमारा कितना आ गया, मतलब कि देखिए थीटा इलेक्ट्रिकल तो एक सौ अस्सी उतना ही रह गया, और जो पोल पे जो हम लोग बढ़ा रहे हैं तो फिर भी कितना आ रहा है मैकेनिकल में, एक सौ अस्सी ही आ रहा है, मतलब कि ये पी बाई टू पे हमारा डिपेंड कर रहा है। अब चलिए अब और भी पोल ले लेते हैं। अब हम लोग मान ले कि पोल छह पोल का लेकर देख लेते हैं, दो पोल ले लिए, चार पोल ले लिए, अब हम लोग पी बराबर सिक्स ले रहे हैं, मतलब कि अब हम लोग छह पोल का मोटर ले के देखते हैं। तो छह पोल का मोटर कहने का मतलब इस तरह से हमारा होगा, ये उतना अच्छा से फिगर नहीं बना लेकिन समझ जाइएगा आप लोग। अब देखिए P हम लोग कितना ले लिए हैं, छह पोल ले लिए हैं, ठीक है, P बाई टू, ये तो टू तो पहले से था। अब थीटा मैकेनिकल, तो देखिए इन दोनों का जो बीच को जो एंगल होगा, ये, ये जो एंगल है हमारा जो बन रहा वो एंगल कितना डिग्री का होगा, वो एंगल साठ डिग्री का होगा, ठीक है। तो इसको हम लोग क्या करेंगे, यहाँ से सिक्सटी से इंटू कर देंगे। अब ये काट देंगे तो कितना हो जाएगा, तीस दूने साठ, ठीक है। और तीस छक्के कितना होता है, जीरो का जीरो छः तीन अट्ठारह, मतलब फिर हमारा कितना आ गया 180 डिग्री आ गया। तो इस चीज़ से तो मतलब कि इस चीज़ से प्रूव हो गया कि जो थीटा इलेक्ट्रिकल है वो कितना होता है P by two theta mechanical के मतलब कि बराबर होता है। तो ये मैकेनिकल में हमारा कितना हो गया पी बाई टू पे ये डिपेंड करेगा, और थीटा इलेक्ट्रिकल जब भी रहेगा तो हम लोग कितना याद रखेंगे 180 डिग्री, थीटा इलेक्ट्रिकल 180 डिग्री। ये अब दिमाग में एकदम सेट कर लीजिए इसको देन। अब हम लोग समझते हैं कि आखिर pole pitch क्या होता है। देखिए pole pitch का देखिए डिफिनेशन हम लोग पहले समझ लेते हैं कि the angular distance between the centre of two adjacent pole on a machine is known as pole pitch. कहना क्या चाहता है ये देखिए वो समझते हैं हम लोग पहले। The angular distance between the centre of two adjacent pole, मतलब कि देखिए ये हमारा क्या हो गया, एक मोटर हो गया, मोटर के बाहर का पार्ट stator होता है और वो क्या हो गया हमारा ये rotor, सॉरी ये slots हो गया, जो कि क्या रहता है कि हमारा stator में रहता है। ये हमारा हो गया slots, इसको हम लोग बोलते हैं slots. ये हमारा बाहर का जो पार्ट है ये हो गया हमारा stator, ये stator जो स्टेशनरी पार्ट रहता है, और जो rotor रहता है वो क्या रहता है हमारा ये जो मूव करता है, इसको हम लोग बोलते हैं rotor. और ये हमारा होता है पोल, जो हमारा ये होता है नॉर्थ साउथ नॉर्थ साउथ, मतलब कि ये चार पोल का मोटर है। अब आते हैं देखिए हम लोग इस पे डिफिनेशन पे कि pole pitch, pole pitch को हम लोग और एक नाम से जान सकते हैं, इसको हम लोग Pole span भी कहते हैं, इसको हम लोग Pole span. देखिए pole pitch या Pole span दोनों एक ही चीज है। The angular distance between the centre of two adjacent pole, मतलब कह रहा है कि दो पोल के बीच में जो क्या है एंगुलर, एंगुलर डिस्टेंस कहने का मतलब क्या, देखिए एक होता है लीनियर डिस्टेंस मतलब कि सीधा सीधे रास्ता, एंगुलर कहने का मतलब कि ये टेढ़ा जो हमारा इस तरह से हमारा जो एंगल बनाता है, इस तरह से जो रोटेट करता है, तो ये क्या है एंगुलर है। एक तरह से देखिए ये एंगुलर ही ना इस तरह से डिस्टेंस बना रहा है, ये एंगुलर डिस्टेंस ही हमारा है। तो क्या कह रहा है the angular distance between the centre of two adjacent pole, दो पोल के बीच में जो एंगुलर डिस्टेंस बनेगा उसको हम लोग क्या बोलते हैं pole pitch. मतलब कि pole pitch किसको बोलेंगे, ये नॉर्थ और साउथ के बीच में जो क्या हमारा एंगुलर डिस्टेंस जो बना उसको हम लोग क्या बोलेंगे pole pitch. ठीक है, तो pole pitch तो हम लोग समझ गए कि जो नॉर्थ और साउथ जो होता है उसके बीच में जो हमारा एंगुलर डिस्टेंस बनता है उसको बोलते हैं हम लोग pole pitch. अब बात करते हैं कि coil pitch किसको कहते हैं। देखिए coil pitch का पहले हम लोग यहाँ पे इसका डिफिनेशन समझ लेते हैं कि आखिर coil pitch किसको कहते हैं। Coil pitch कहने का मतलब कि the angular distance between the two adjacent sides of a coil. इसका कहने का मतलब कि देखिए coil pitch क्या होता है, pole pitch तो समझ गए कि दो पोल के बीच में क्या होगा कि हमारा एंगुलर डिस्टेंस होगा उसको हम लोग pole pitch कहते हैं। तो coil pitch उस टाइप से होता है कि देखिए कॉइल साइड में क्या होता है कि कॉइल में हम लोग पिछले वीडियो में देख लिए थे कि कॉइल क्या होता है कि हमारा कॉइल में दो साइड होता है, कि हमारा पहला साइड हो गया, ये हमारा दूसरा साइड हो गया। ठीक है, तो इसमें क्या कहता है कि जो इसका एंगुलर डिस्टेंस होगा, जो हमारा ये देखिए slots होता है, तो slots में अगर एक coil साइड हम लोग यहाँ पर डालें और दूसरा coil साइड अगर यहाँ पर डालें तो इसके बीच में क्या होगा, इसके बीच में देखिए इस तरह से क्या होगा, हमारा एंगुलर डिस्टेंस होगा। तो जो हमारा एंगुलर डिस्टेंस होगा between two sides of a coil, जो हमारा दो साइड्स होगा, जो coil का जो दो साइड होता है, ये हमारा पहला साइड हो गया, ये हमारा दूसरा साइड हो गया, क्योंकि coil को इसी तरह से ना आप लोग लपेटते हैं, तो ये हमारा पहला साइड, ये दूसरा साइड, तो ये इसके बीच में जो एंगुलर डिस्टेंस होता है इसको हम लोग बोलते हैं coil साइड, coil pitch, ठीक है, इसको हम लोग बोलते हैं coil pitch. और इसी का एक और नाम है जिसको हम लोग बोलते हैं coil span, coil span. तो ये चीज आपको कंफ्यूजन नहीं होना है, ठीक है। देखिए मैं फिर से आपको बता देता हूं कि pole pitch क्या बोलते हैं कि pole pitch और पोल, Pole span दोनों एक ही चीज है, ठीक है। और इनके बीच में क्या होता है Pole span में कि इनके पोल, दो पोल के बीच में क्या होता है हमारा एंगुलर डिस्टेंस रहता है। और coil pitch और coil span भी दोनों क्या है, एक चीज है। इसमें क्या होता है कि जो coil, जो coil का जो दो साइड होता है, फर्स्ट साइड और सेकंड साइड, उसके बीच में क्या होता है कि एंगुलर डिस्टेंस होता है, ठीक है। तो ये चीज आपको एकदम दिमाग में रखना है, इसमें कोई भी मतलब कि उलट फेर नहीं होना इसमें। अब देखिए, अब इसको हम लोग थोड़ा सा और अच्छे समझते हैं और आगे समझते हैं कि आखिर full pitch क्या होता है और short pitch क्या होता है, किसको कहते हैं। और थोड़ा सा आप लोग लास्ट तक जरूर देखिएगा, क्योंकि आपको लास्ट तक देखने के बाद आपको पूरा जो कन्फ्यूजन है वो समाप्त होने वाला है। तो देखिए ये हमारा होता है stator, ठीक है, stator rotor जो है उसको। तो देखिए ये हमारा पोल है। अब पोल को क्या करेंगे कि इस पोल को हम यहाँ से कट कर देते हैं, यहाँ से कैंची से हम लोग काट दिए, कैंची से नहीं कुछ भी आरी से हम लोग क्या करेंगे, ये पोल है उसको काट कर क्या किया हम लोग लीनियर इसको सीधा करके इस तरह से बिछा दिए। तो क्या बन जाएगा हमारा, ये हमारा बन जाएगा नॉर्थ, ये हमारा हो जाएगा साउथ, फिर ये हमारा नॉर्थ और फिर ये साउथ यहाँ पे, मतलब कि इसको काट कर बीच में इसको सीधा कर दिए, ठीक है। उसी तरह से ये जिस तरह से हम लोग पोल को काटे हैं उसी तरह से क्या करेंगे कि जो हमारा slots है, तो slots में देखिए नंबर होता है एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह, मतलब ये टोटल बारह slots हैं। अब इस slots को भी क्या करेंगे कि हम लोग यहाँ से काट देते हैं और इसको फिर क्या करते हैं कि हम लोग सीधा बिछा देते हैं। तो इसको हम लोगों ने क्या किया, यहाँ पे सीधा बिछा दिया। देखिए क्योंकि आपको समझाने के लिए मैं अच्छा समझा रहा हूँ। तो ये जो पहला जो हम लोग, पहला जो हम लोग काटे थे वो कहाँ पे, ये हमारा एक पे बैठेगा, ये एक, ये दो, ये तीन, ये चार, ये पाँच, छः, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह, और ये क्या होगा जो बारह वाला आएगा वो क्या आ जाएगा हमारा यहाँ पे आ जाएगा। तो इसके बाद देखिए इसको भी हम लोगों ने क्या किया कि इस तरह से सीधा बिछा दिया। अब देखिए अब हम लोग देखते हैं कि full pitch और coil अथी short pitch coil किसको कहते हैं। तो देखिए ये जो हमारा हो गया, मान लीजिए किसी भी coil को हम लोग पहला इसमें ढुकाते हैं, पहला जो है टर्न में जो slots है पहला slots में घुसाते हैं। तो पहला slots में हम लोग क्या करते हैं, coil को हम लोग इस तरह से प्लेस करते हैं। दूसरा कलर से मैं यहाँ पे दिखा देता हूँ।
यहाँ पे क्या करते हैं कि पहला slots में इसको हम लोग इस तरह से इंसर्ट किए। और जो कॉइल साइड जो होता है, जो कॉइल हम लोग क्या रहता है, हमारा कॉइल इस तरह से रहता है, देखिए इस तरह से हमारा कॉइल रहता है, तो ये पहला साइड हम लोग इसमें इंसर्ट किए, ठीक है। अब इसका क्या होता है कि दूसरा साइड, अब जो इसका जो दूसरा साइड है वो हम लोग क्या करते हैं कि ठीक इस पोल के सामने जो हमारा क्या है नॉर्थ पोल में अब डाले हैं, तो क्या होगा कि साउथ पोल के सामने हम लोग इसको इंसर्ट करते हैं। तो ये जो इसके बीच का जो डिस्टेंस जो हो गया वो हमारा क्या होगा, ये हमारा full pitch coil कहलाता है। ये हमारा क्या होगा, full pitch coil. देखिए इसके बीच का जो, इसको हम लोग क्या बोलते हैं, इसको तो पहले हम लोग समझ लेते हैं कि इसको हम लोग बोलते हैं coil pitch. ये जो हमारा हो गया वो हमारा हो गया coil pitch, ठीक है। और ये जो हमारा हो गया वो हो गया हमारा pole pitch. ये क्या हो गया हमारा, ये इसको, इसको हम लोग बोलते थे ना coil pitch, तो ये हमारा हो गया, सॉरी इस, इसको और इसको हम लोग बोलते थे pole pitch, इसके बीच के एंगुलर डिस्टेंस को, तो हम लोग बोलेंगे यहाँ पे pole pitch. ये pole pitch यहाँ से यहाँ की दूरी हो गया और coil pitch हो गया इसके, इसके बीच का दूरी जो यहाँ से यहाँ हम लोग। तो देखिए आप लोग जरूरी नहीं कि पोल के बीचों बीच ही हम लोग क्या करना है, Winding करना है। हम लोग क्या कर सकते हैं कि अगर मान लीजिए कि अगर यहाँ पर उठाए हैं, जैसे कि यहाँ पर दिखा रहा हूँ कि अगर मान लीजिए किसी पोल को हम लोग दो नंबर पर डाले हैं इस पे, तो क्या हो सकता है कि हम लोग, जरूरी नहीं कि हम लोग इसी पे करना है, हम लोग इस पे भी कर सकते हैं। मतलब कि देखिए बीच में जो गैप जो रहेगा वो क्या रहना चाहिए, इक्वल रहना चाहिए। जैसे कि देखिए इसके और इसके बीच में क्या है, दो पोल है, तो इसके और इसके बीच में भी क्या होना चाहिए कि दो पोल होना चाहिए। जैसे कि इसके और इसके, इसके और इसके बीच में क्या है, दो पोल मतलब कि गैप है, तो यह भी क्या हो गया कि हमारा एक तरह से क्या हो गया कि ये हमारा क्या हो गया, full pitch हो, हो गया। full pitch कहने का मतलब कि जो नंबर ऑफ पोल और नंबर ऑफ coil pitch, मतलब कि pole pitch is equal to coil pitch अगर होगा तो क्या होगा कि हमारा full pitch coil होगा। जैसे कि मैं यहाँ पे लिख देता हूँ कि coil pitch is equal to pole pitch, pole pitch, तो क्या होगा, ये हमारा full pitch coil कहलाएगा, full pitch coil, ठीक है। अब देखते हैं कि Fraction pitch coil किसको कहते हैं। तो Fraction pitch coil इसको हम लोग कहते हैं कि मान लीजिए कि एक हमारा क्या होगा कि यहाँ पे हम लोग इसको डालें, जैसे कि एक जो कॉइल सेट है वो हम लोग एक पोल के सामने डालें, और दूसरा जो है वो क्या होगा कि हम लोग full pitch के ना कर कर क्या होता है कि, कि कुछ एंगल इससे कम कर देते हैं। जैसे थोड़ा देरी में हम लोग आगे और अच्छा समझ जाएंगे किस तरह से कम हो जाता है। जैसे कि देखिए पहला, पहला जो कॉइल जो होता है, जो कॉइल सेट जो होता है, ये पहला कॉइल सेट वो क्या है कि हम लोग एक पोल के सामने डालें, ठीक है। और दूसरा जो है वो क्या होता है कि इस यहाँ पे ना डाल के किसी एंगल से हम लोग इसके पीछे ही, मतलब कि इसी कॉइल जो हमारा ये जो slots है इसी coil slots में हम लोग क्या कर देंगे, इसको हम लोग प्लेस कर देंगे, मतलब कुछ एंगल से घटाकर। तो इसको हम लोग बोलते हैं फ्रैक्शनल पिच coil, इसको बोलते हैं फ्रैक्शनल pitch coil, या फिर इसको बोलते हैं short pitch coil, इसको और भी नाम से बोलते हैं short pitch coil, ठीक है। ये दो नाम से हो गया। इसको थोड़ा सा देखिए, थोड़ा सा मैं इसको और अच्छा समझाना चाहता हूं, ठीक है। रुक जाइए थोड़ा सा एक मिनट। अगर यहाँ अगर आप लोग full pitch और short pitch coil नहीं समझें तो कोई दिक्कत की बात नहीं है, मैं यहाँ पे समझाने वाला हूँ आपको, इसमें आपको अच्छा समझ में चलाएगा। देखिए हम लोग क्या लेते हैं कि एक हमारा क्या होता है कि ये इस तरह से कॉइल होता है, ठीक है। जो भी दिक्कत हो सकता है आप लोग कमेंट में जरूर पूछिए, मैं पूरा प्रयास करूँगा उसका जवाब देने का, ठीक है। ये हो गया क्या हमारा, ये हमारा हो गया एक कॉइल हो गया। कॉइल में क्या होता है कि दो साइड होता है, एक हमारा ये पहला साइड होता है और ये हमारा क्या होता है दूसरा साइड होता है, ठीक है। अब देखिए full pitch कब बोलते हैं, जब ये देखिए जब हमारा क्या होता है कि coil pitch के, सॉरी full pitch कब बोलते हैं, जब हमारा ये pole pitch है उसके क्या होता है कि ये बराबर होता है। जैसे कि देखिए ये जो पहला जो कॉइल साइड गया वो क्या हो गया, पोल के सामने होगा, दूसरा जो होगा वो भी क्या होगा पोल के सामने होगा, तो क्या होगा हमारा ये full pitch कहलाएगा। और इसके बीच का जो जो डिस्टेंस होता है full pitch का, वो क्या होता है, इसके बीच का जो डिस्टेंस होता है वो होता है 180 डिग्री इलेक्ट्रिकल। जैसे कि हम लोगों ने पहले देखा था, जैसे मैं रुकिए एक मिनट, जैसे कि मैं पहले बता चुका हूँ कि इसके बीच का जो क्या होता है कि थीटा इलेक्ट्रिकल हमारा होता है 180 डिग्री इलेक्ट्रिकल। तो यह जो full pitch होता है वो क्या होता है हमारा थीटा इसका होता है हमारा 180 डिग्री इलेक्ट्रिकल, ठीक है। अब देखिए अब short pitch किसको कहते हैं, short pitch हम लोग क्या कहते हैं कि मान लीजिए कोई कॉइल यहाँ से उठा और अल्फा एंगल से, मतलब कि देखिए जैसे यहाँ पे मैं समझाता हूँ थोड़ा सा, ये हमारा दो पोल हो गया नॉर्थ और ये हो गया हमारा पोल साउथ। अब कोई कॉइल है, ठीक है, जो कि यहाँ से उठकर इस तरह से हमारा हो गया, ये हमारा हो गया। तो देखिए ये तो पहला जो कॉइल साइड जो था इसका वो नॉर्थ पोल के सामने था, लेकिन जो दूसरा है वो क्या है कि हमारा इससे अल्फा एंगल कम गया, मतलब कि ये जो बीच का जो है वो क्या है अल्फा डिग्री, वो मतलब कि इससे लेस है, मतलब कि full pitch से कम है। तो इसका और इसका कितना होगा, तो देखिए 180 में से अगर अल्फा चला जाएगा तो कितना बचेगा हमारा, हमारा बचेगा 180 माइनस अल्फा डिग्री। तो ये इसका जो पूरा डिस्टेंस हो गया ये short pitch coil का, तो short pitch coil का कितना हो गया 180 माइनस अल्फा डिग्री, ठीक है। ये हो गया हमारा short pitch coil का डिस्टेंस। तो ये चीज़ तो आप समझ गए कि जो full pitch coil, coil होता है वो कहता है हमारा 180 डिग्री का होता है, और जो short pitch coil होता है वो एक सौ, एक सौ अस्सी माइनस अल्फा डिग्री का ये होता है। तो यही होता है short pitch coil और full pitch coil. तो आशा है कि आप लोगों की वीडियो अच्छा समझ में आ गया होगा पूरी तरीका से। अगर फिर भी किसी तरह का दिक्कत रहता है तो आप लोग कमेंट करिए, मैं उस पर अगला वीडियो बना दूंगा और हो सकता है कि और भी अच्छा समझा दूं अगर कुछ भी दिक्कत रह गया हो तो। तो बस ये चीज़ समझ गए ना कि देखिए जो नॉर्थ और साउथ जो दो पोल होता है, या जरूरी नहीं कि पोल के बीच में ही हो, क्योंकि देखिए यहाँ पे क्या हो सकता है कि हम लोग यहाँ से भी ले और इसके बीच में ले तो, तो भी क्या होगा कि हमारा full pitch ही बनेगा, क्योंकि देखिए इसके बीच का जो पोल का जो गैप रहेगा वो क्या होना चाहिए, इक्वल रहना चाहिए सभी में। तो, तो क्या होगा कि हमारा वो मतलब full pitch होगा। अगर full pitch से हम लोग क्या करेंगे कि हम लोग जिस तरह से इसको घटा देंगे, अल्फा डिग्री से घटा देंगे, तो क्या हो जाएगा हमारा वो short pitch हो जाएगा। short pitch क्या होगा हमारा 180 माइनस अल्फा डिग्री होता है, ठीक है। तो बस आज के लिए इतना ही, अगला वीडियो में हम लोग आगे देखेंगे। तो तब तक के लिए बोलते रहिए जय हिंद, वंदे मातरम। मिलते हैं अगली वीडियो में।